हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study inter में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग क्लास ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हिंदी सौ मार्क के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का दस नंबर वीडियो है। हिंदी सौ मार्क के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए नौ वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो अगर आप अभी तक इस सभी नौ वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के इस सभी वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको बता दें कि सेट नंबर पाँच का तीस क्वेश्चन जो है पिछले वीडियो में हम डिस्कशन किए थे, तो आज के इस वीडियो में सेट नंबर पाँच का जो है इकतीस नंबर क्वेश्चन से आपका क्लास जो है स्टार्ट होगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं कीजिएगा। यहाँ पर जो है आपके फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा जो है पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि रजनीश का संधि विच्छेद है। रजनीश का संधि विच्छेद आपको बताना है, तो इकतीस का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखिएगा, रजनी प्लस ईश यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही जो है आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप बत्तीस नंबर क्वेश्चन को। बत्तीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि पावन का संधि विच्छेद है। पावन जो शब्द है इसका संधि विच्छेद क्या होगा? तो यहाँ पर आपका बत्तीस का जो सही आंसर होगा वो आपका सी होगा। डेट मीन्स याद रखिएगा पौ प्लस अन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप तैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सत्कार का संधि विच्छेद है। सत्कार का संधि विच्छेद क्या होगा? तो तैंतीस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा। याद रखिएगा सत प्लस कार यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप चौंतीस नंबर क्वेश्चन। चौंतीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि विद्यालय का संधि विच्छेद है। तो चौंतीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका ए होगा। डेट मीन्स याद रखिएगा विद्या प्लस आलय, सिंपल सी आपका क्वेश्चन है। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पहले से पता हो तो उसका आप लोग कमेंट में जो है मेरे साथ साथ आंसर लिखते चलिएगा। जैसे कि पैंतीस का मान लीजिए कि सी है तो पैंतीस का सी, छत्तीस का डी, इस तरह से आप लोग लिखते चलिएगा। इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और आपको यह पता चलेगा कि आखिर आप कितना क्वेश्चन का आंसर पहले से जानते थे। तो यहाँ पर देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि दिनेश का संधि विच्छेद है। दिनेश का संधि विच्छेद क्या है? तो पैंतीस का जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखिएगा दिन प्लस ईस यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप छत्तीस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि आगमन में कौन सा उपसर्ग है। ठीक है, तो देखिए छत्तीस का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, क्योंकि आगमन जो शब्द है आप क्या करेंगे गमन में, किसमें, गमन में अगर आप आ जोड़ते हैं तो वो क्या बनेगा, आगमन बनेगा। तो यहाँ पर आपका जो आ है यह बिल्कुल आपका उपसर्ग है। गमन शब्द में जब आप आ उपसर्ग जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, आगमन बनेगा। तो यहाँ पर आपका आ जो है बिल्कुल ही सही आंसर होगा, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन की तरफ। सैंतीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है, पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है। तो सैंतीस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो आपका ए होगा, that means याद रखिएगा ईमा। कौन सा, तो ईमा, क्योंकि देखिए यहाँ पर आपको प्र-, प्रत्यय बताना है। तो प्रत्यय क्या होता है, किसी भी शब्द के और लास्ट में लगाया जाता है। तो जब आप पूर्ण शब्द में, किसमें याद रखिएगा, पूर्ण में जब आप ईमा लगाइएगा, देखिए ई जो है ये हर्षी है, तो हर्षी आप देख सकते हैं कि ये जो हर्षी का चिन्ह है ये हो जाएगा और ये माँ डायरेक्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो पूर्ण शब्द में जब आप ईमा जोड़िएगा तो क्या बनेगा, पूर्णिमा बनेगा। तो यहाँ पर आपका जो है क्या होगा, ईमा जो है प्रत्यय बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आपको बता दें कि इसका PDF आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा, जिस मोबाइल ऐप का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो वहाँ से आप लोग अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो पेड PDF सेक्शन वाले में आपको इसका PDF मिलेगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल सेक्शन वाले में इसका PDF मिलेगा, वहाँ पर आप जा, जा कर के बार बार उसको पढ़ाई कर सकते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट जो है व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में बोल रहे थे, तो आपको बता दें कि व्हाट्सएप ग्रुप में आप बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जुड़ सकते हैं, वहाँ पर अढ़ाई सौ बच्चे ही जुड़ पाते हैं। तो इसीलिए आप लोग अगर हमारे ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग Telegram ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, Telegram चैनल में जुड़ जाइए और वहाँ पर आप लोगों को जो भी अपडेट्स होते हैं वो आपको मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम, ठीक है। तो Telegram जरूर जो है ज्वाइन, ज्वाइन कर लीजिएगा, जो भी सुविधा आपको व्हाट्सएप में मिलेगा सारा सुविधा आपको Telegram पर भी मिल जाएगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि जलज कौन सा समास है। तो अड़तीस का जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका जो है सी ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखिएगा कर्मधारय समास। अड़तीस का सी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट देखेंगे उनचालीस नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि देवालय कौन सा समास है। देवालय जो शब्द है इसमें कौन सा समास है। तो उनचालीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखिएगा तत्पुरुष। कौन सा तत्पुरुष होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है चालीस नंबर क्वेश्चन को। चालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि लंबोदर कौन सा समास है। लंबोदर जो है यह कौन सा समास है। तो चालीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखिएगा बहुव्रीहि समास। कौन सा, तो बहुव्रीहि समास यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आपका इकतालीस नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि रात दिन कौन सा समास है। तो इकतालीस का जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखिएगा द्वंद्व समास। वैसा दो शब्द जिसका अर्थ बराबर हो उसको हम द्वंद्व समास बोलेंगे। और द्वंद्व समास का सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ा जो पहचान है उसके बीच में क्या होगा, हाइफन होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीच में हाइफन आपको दिख रहा है।
आगे बढ़ेंगे और बयालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पूछा जा रहा है कि प्रतिदिन कौन सा समास है, प्रतिदिन जो शब्द है इसमें कौन सा समास है, ठीक है। तो बयालीस का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है सही होगा, क्योंकि प्रतिदिन जो है वो अव्ययीभाव समास है, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे आप तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि आग का पर्यायवाची शब्द है, आग का पर्यायवाची शब्द कौन है? तो तैंतालीस का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका जो है आ, सी होगा। तैंतालीस का सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, याद रखिएगा आग का जो पर्यायवाची है वो क्या है, अग्नि है। आगे बढ़ते हैं और चौवालीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, पूछा जा रहा है कि ईश्वर का पर्यायवाची शब्द है, ईश्वर का पर्यायवाची शब्द कौन है? तो चौवालीस का जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका बी होगा, याद रखिएगा परमात्मा जो है यहाँ पर आपका जो है बिल्कुल ही सही होगा। आगे बढ़ेंगे और पैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, पूछा जा रहा है कि अंधकार का विलोम है, अंधकार का विलोम निम्नलिखित में से कौन सा है? विलोम मीन्स होता है उल्टा, तो पैंतालीस का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। अंधकार का क्या होगा, प्रकाश होगा। अंधकार आप सभी जानते हैं उसका उल्टा क्या होता है, प्रकाश होगा। आगे बढ़ेंगे और छियालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि अदेह का विलोम है, अदेह का विलोम क्या है? तो छियालीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही होगा, याद रखिएगा सदेह। अदेह का विलोम क्या होगा, सदेह होगा। आगे बढ़ेंगे और सैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, पूछा जा रहा है कि गोरा का विलोम है, गोरा का विलोम क्या होगा? तो सैंतालीस का आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखिए गोरा का विलोम क्या होता है, काला होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग अड़तालीस नंबर क्वेश्चन को। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ठंडा का विलोम है, ठंडा का विलोम कौन सा है? तो अड़तालीस का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, डैट मीन्स गर्म। ठंडा का विलोम क्या है, गर्म आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए आप उनचास नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिवाकर का विलोम है, दिवाकर का जो विलोम है कौन सा है? तो उनचास का ए ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखिएगा निशाकर, क्योंकि दिवाकर जो है वो दीन करता है, जिसको हम सूरज भी बोलते हैं, और निशाकर, निशा जो शब्द है उसका मतलब ही होता है रात्रि, तो जो निशा करेगा दैट मीन्स निशा करने का मतलब है कि रात्रि को हम लोग जो है, जो रात्रि लाता है, रात लाता है, उसको हम कहेंगे निशाकर, ठीक है, क्योंकि निशा जो शब्द है इसका अर्थ होता है रात्रि, ठीक है। और दीवा जो, दीवा जो दिन शब्द से बना है, जो दिन करता है तो वो होगा दिवाकर, और जो रात्रि लाता है, रात लाता है, उसको वो कहते हैं निशाकर। आगे बढ़ेंगे और पचास नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। पचास नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि साधारण का विपरीतार्थक शब्द है, साधारण का विपरीतार्थक शब्द मतलब उल्टा शब्द आपको बताना है। तो पचास का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखिएगा असाधारण, क्या होगा, असाधारण होगा। नेक्स्ट देखिए आप इक्यावन नंबर क्वेश्चन को। यहाँ जो है हल्का हम बड़ा कर देते हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए, इक्यावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा से आप जो है से पूछा जा रहा है कि जिसका आचरण अच्छा है के लिए एक शब्द है, जिसका आचरण अच्छा है तो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो इक्यावन का जो आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखिएगा सदाचारी। सदाचारी किसको बोलते हैं? जिसका आचरण अच्छा हो उसको हम बोलते हैं सदाचारी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हम लोग बावन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जिसके पास धन न हो उसको क्या बोलेंगे? तो उसको निर्धन बोलते हैं। तो बावन का आपका ये ऑप्शन जो है सही होगा, निर्धन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और तिरपन नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। बोला जा रहा है कि घोड़ा बेचकर सोना मुहावरा का अर्थ है। घोड़ा बेचकर सोना ये जो मुहावरा है इसका अर्थ क्या होगा? तो तिरपन का जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखिएगा गहरी नींद में सोना। अगर कोई गहरी नींद में सोया हुआ है तो उस पर यह मुहावरा फिट होता है कि यह घोड़ा बेच के सोया हुआ है। आगे बढ़ेंगे और चौवन नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। पूछा जा रहा है कि चैन की बंसी बजाना मुहावरा का अर्थ है। तो यहाँ पर आपका चौवन का डी ऑप्शन सही होगा, याद रखिएगा आराम से रहना यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग पचपन नंबर क्वेश्चन। पचपन नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि राई का पहाड़ बनाना मुहावरा का अर्थ है। सबसे पहले तो आप राई समझिए क्या है। आप सरसों जानते होंगे, सरसों, ठीक है, सरसों आप लोग जानते होंगे और सरसों तेल तो आप लोग बहुत ही अच्छा से जानते होंगे, जनरली भोजन पकाने में यूज किया जाता है। तो देखिए सरसों जैसा ही होता है राई, ठीक है, सरसों को ही आप समझ लीजिए कि राई बोला जाता है, उसका ही, उसका ही, उसके ही जैसा तो वही है समझ लीजिए। तो सरसों का क्या बनाना, पहाड़ बनाना। आप समझ सकते हैं कितना कठिन काम हो सकता है। सरसों का आप पहाड़ नहीं बना सकते हैं, बहुत ही कठिन काम है। तो यहाँ पर आपका सरसों यानी कि राई का पहाड़ बनाना जो मुहावरा है इसका क्या अर्थ होगा? तो पचपन का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखिएगा छोटी बातों का, आ, बातों को चढ़ा बढ़ाकर कहना यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही होगा। नेक्स्ट हम जो है आ, देखेंगे आपका जो है छप्पन नंबर। देखिए क्योंकि देखिए यहाँ पर जो आपका मुहावरा बैठा छोटी बातों को बढ़ा चढ़ाकर कहने का मतलब है राई है बहुत छोटी आ, सी चीज़ होती है, उसका राई देखे होंगे सरसों बहुत छोटी होती है, लेकिन आप उसका पहाड़ बनाते हैं तो वो क्या होगा, आप बोल रहे हैं कि भाई आ, उस वो क्या है बहुत बड़ा है, तो राई से आप पहाड़ नहीं बना सकते हैं, तो छोटी बातों को बढ़ा चढ़ाकर बोलना यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए छप्पन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हाथ पांव मारना मुहावरा का अर्थ है। तो छप्पन का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखिएगा प्रयास करना। हाथ पांव मारना मुहावरा का क्या अर्थ है, प्रयास करना, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग संतावन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है। हाँ की बोले।
नेक्स्ट यहाँ पर आपका संतावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है। हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो संतावन का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखिएगा तेज दौड़ना, जो तेज दौड़ रहा है उसको हम कह सकते हैं वो हवा से बातें कर रहा है। नेक्स्ट देखेंगे आप अंठावन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि धर्म का विशेषण है, धर्म का विशेषण क्या है? तो अंठावन का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखिएगा धार्मिक। ठीक है, धर्म का विशेषण क्या होगा? धार्मिक होगा। नेक्स्ट देखेंगे 59 नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि राष्ट्र का विशेषण है, राष्ट्र जो शब्द है इसका विशेषण आपको बताना है। तो उनसठ का जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखिएगा राष्ट्रीय, राष्ट्र का राष्ट्रीय होगा। नेक्स्ट देखेंगे साठ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि चरित्र का विलोम है, चरित्र का विलोम क्या होगा, विशेषण क्या होगा, सॉरी चरित्र का विशेषण आपको बताना है। तो साठ का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखिएगा चारित्रिक। ठीक है, इस तरह से आपका हिंदी का जो है पांच सेट कंप्लीट होता है। अब अगले वीडियो से हम लोग जो है Chapter Wise तैयारी करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए, और अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और इसका PDF आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा, तो आप लोग मोबाइल ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर आपको इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण क्वेश्चन का Chapter Wise आपको जो है PDF मिल जाएगा। सब्जेक्टिव हो, ऑब्जेक्टिव हो, Quick Revision Notes हो, क्लास नोट्स हो या फिर मॉडल पेपर हो, सभी चीज़ का PDF आपको हमारे मोबाइल ऐप पर जो है मिल जाएगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो आप लोग प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे LGR Study App, LGR Study App search करेंगे तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।